जय हिंद दोस्तों, how are you? I hope you are doing great. My dear friend, today in this class I am going to discuss with you 20 most important mcq from the lesson that is Discovering Tut Saga Continues. जी दोस्तों, इन टुडेस क्लास, आज के दोस्तों इस क्लास में मैं डिस्कस करने वाला हूं कौन सा चैप्टर सर? जी हाँ sir, discovering Tut saga continues that is written by A R Williams. जी हाँ दोस्तों, ए आर विलियम्स के द्वारा लिखा गया discovering tut पर एक बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है गाइस। यदि आपने अभी तक इस स्टोरी को नहीं पढ़ा होगा तो आप एक बार इस स्टोरी को पढ़िए, इसके बाद आप इस वीडियो को देख सकते हैं। जी हाँ गाइस, जैसे कि आपका एग्जाम बहुत करीब आ चुका है और अब आपको एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना है दोस्तों, और मैं इस चैनल पे सारा चैप्टर का mcq लेकर के आ रहा हूं, ठीक है। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं discovering tut saga continues का mcq। So let's get started. आइए देखते हैं सर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोलता है। Question number first is who discover Tut tomb and when. जी हाँ, who discover Tut tomb and when, यानी कि tut के टॉम को कौन डिस्कवर किया था और सर कब किया था। जी हाँ, आपके पास ऑप्शन है एडम कोपलर इन 1901, एडम कोपलर ने किया था 1901 में, या फिर हावर्ड कार्टर किए थे इन 1922 में, या फिर हावर्ड कार्टर इन 1930, या फिर सैम सॉ इन 1890 में। जी हाँ सर, यदि आपने चैप्टर को अच्छे से पढ़ा होगा तो सर आपको बिल्कुल पता होगा किसने किया था सर। जी हाँ सर, उनके टॉम को डिस्कवर करने वाले थे हावर्ड कार्टर, जो कि कब किए थे सर? 1922, 1922 में। क्लियर? बिल्कुल क्लियर हो रहा सर। चलिए sir question number next, question number next ये रहा सर आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन नेक्स्ट बोलता है when was Tut body taken for CT scan after being found. जी हाँ, when was tut body, यानी कि tut का जो बॉडी था ना, tut का जो शरीर था, कब उसको ले जाया गया था क्या चीज के लिए? सीटी स्कैन के लिए। After being found, after being found यानी कि जब उनके बॉडी को जब खोज लिया गया था तो कब उनके बॉडी को फिर सीटी स्कैन के लिए ले जाया गया था। जी हाँ सर, कब ले जाया गया था? आफ्टर 1 ईयर, एक साल बाद, बिल्कुल नहीं। आफ्टर 80 ईयर, 80 ईयर बाद, या फिर आफ्टर 50 ईयर, 50 वर्ष बाद, या फिर आफ्टर 30 ईयर। जी हाँ सर, चैप्टर में बिल्कुल क्लियर है कितना सर? आफ्टर 80 ईयर। जी हाँ, उनके बॉडी को जब फाउंड कर लिया गया था, उनके बॉडी को जब खोज लिया गया था, तो उसके 80 वर्ष बाद उनके बॉडी को ले जा करके सीटी स्कैन में डाला गया था जांच के लिए। क्लियर हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है सर। आगे बढ़ जाएं? अरे सर बिल्कुल बढ़ जाइए। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट रहा सर आपके स्क्रीन पे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को जरूर देखिएगा। Question next, for how many years did Amenhotep third rule Egypt. जी हाँ, फॉर हाउ मेनी ईयर यानी कितने वर्ष तक एमेनहोटेप थर्ड रूल इजिप्ट, यानी उन्होंने एमेनहोटेप जो थर्ड थे उन्होंने कितने वर्ष तक यहाँ पे इजिप्ट में राज किया था सर। जी हाँ सर, 5 ईयर, बिल्कुल नहीं सर, या फिर 20 ईयर, नो सर, 10 ईयर, बिल्कुल नहीं sir. Your right option is 40।
ईयर। जी हाँ सर, यानी option will be D will be right here. जी हाँ सर, एमोनेहोटेप थर्ड उन्होंने 40 वर्षों तक इस इजिप्ट पर क्या किया था, राज किया था। क्लियर हो रहा है? बिल्कुल sir. Question number next, question number next रहा सर आपके स्क्रीन पे क्या बोलता है सर? क्वेश्चन नंबर 4 बोलता है हु वाज टूटनखामुन। जी हाँ, हु वाज टूटनखामुन, यानी टूटनखामुन कौन था? टूटनखामुन कौन था? और जियोलॉजिस्ट थे या फिर साइंटिस्ट थे या फिर एन इजिप्टियन किंग थे या फिर हिस्टोरियन थे? नहीं सर, वो क्या थे? तो इजिप्ट के एक राजा थे सर। इजिप्ट के क्या थे? एक राजा जो टूटनखामुन क्या थे? इजिप्ट के राजा थे। वो कोई भी साइंटिस्ट नहीं थे, ना तो हिस्टोरियन थे, हिस्ट्री वगैरह का जांच पड़ताल करते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं था। क्लियर? यानी कि कौन था टूटनखामुन? हु वाज टूटनखामुन? तो Tutankhamun was an Egyptian king. Clear? बिल्कुल clear sir. Question number next, who promote the worship of Aten? जी हाँ माय डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि इजिप्ट में सन को एटेन बोला जाता था। इजिप्ट में सन को यानी कि सूर्य को एटेन बोला जाता था। वही क्वेश्चन आपसे कि who promote the worship, worship of Aten the sun disc, यानी कि सन के पूजा को, सूरज के पूजा को वहां पर कौन प्रमोट किया, कौन कहा कि सन के पूजा को किया जाए, किसने कहा था सर? जी हाँ सर, टूटनखामुन साहब ने कहे थे। नो सर, यदि आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो बिल्कुल पता होगा टूटनखामुन नहीं बोले थे। एमोनोहोटेप थर्ड बोले थे, बिल्कुल नहीं सर। एमोनोहोटेप फोर या फिर नन ऑफ the above. जी हाँ सर, मेरा आंसर यहाँ पर बिल्कुल मिल चुका है ऑप्शन नंबर सी, एमोनोहोटेप फोर। उन्होंने बोला था कि क्या चीज किया जाए, एटेन का वर्शिप किया जाए, यानी कि एटेन को पूजा किया जाए, यानी कि वहां का सन को प्रमोट किया था उन्होंने, क्या चीज करने के लिए, वर्शिप करने के लिए। किन्होंने किया था? Amenhotep four. Amenhotep four will be right option. Clear sir? बिल्कुल clear. Question number next, what name did Amenhotep four change to? जी हाँ सर, एमोनोहोटेप फोर ने अपने नाम को चेंज कर लिया था बाद में चल करके, उन्होंने अपने नाम को क्या चीज में बदल लिया था सर, यानी क्या नाम रख लिए थे, क्या नाम उन्होंने रख लिया था? एमरना, एमरना नाम रख लिया था ना, बिल्कुल नो सर। अटुल, बिल्कुल no sir. Your right option is Akhenaten. जी हाँ सर, एमोनोहोटेप फोर ने अपने नाम को चेंज करके बदल करके उन्होंने अपने नाम को कर लिया था बाद में Akhenaten. Amenhotep third, no sir, this is wrong. Your right option is option number C, that is Akhenaten. Clear हो रहा है? बिल्कुल क्लियर हो रहा है sir. Question number next, question number 7 ए रहा सर आपके स्क्रीन पर, बोलता है what was found with Tutankhamun's body. जी हाँ, what was found with Tutankhamun's body, यानी टूटनखामुन के बॉडी के साथ क्या क्या मिला था, यानी कि जब उनके कब्र से उनके बॉडी को निकाला गया था तो बॉडी के साथ बहुत सारी चीजें मिले थे। वही आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या क्या मिला था सर, क्या क्या मिला था? गोल्ड, हाँ सर गोल्ड तो मिला था, और भी कुछ है। आपको ज्यादा सटीक आंसर देखना होता है, यानी कि सोना मार करके आ गए, हाँ सर सोना तो मिला था। Clear? No sir, you have to select most appropriate option, right. सबसे ज्यादा सटीक आंसर आपको क्या करना है सर, मारना है। देखते हैं, गोल्ड तो मिला था, यहां तक तो सही है। आगे बोलता है Egyptian gold coin, gold coin Egypt का गोल्ड कॉइन मिला था। नथिंग्स एज मच, कुछ ज्यादा चीजें नहीं मिली थी, या फिर सोना मिला था, वेल्थ मिला था, ब्रोंज रेजन मिले थे, गेम्स मिले थे, क्लोथ्स कपड़े वगैरह मिले थे, अ, क्लोथ्स कपड़े वगैरह मिले थे, cases of food and wine, बहुत सारे खाने का प्रकार मिला था और शराब भी मिला था। जी हाँ sir, your right option is option number D that is gold. सोना वगैरह मिले थे, बहुत ज्यादा कीमती कीमती चीजें मिले थे, ब्रोंज रेजर मिले था, गेम्स मिले थे, कपड़े मिले थे, केसेस ऑफ फूड खाने का बहुत ज्यादा मटेरियल मिला था, ठीक है, और वाइन्स भी मिले थे। जी हाँ दोस्तों, क्लियर हो रहा है? बिल्कुल sir, your right option is option number D here. Question number next, question number next is sir क्या बोलता है? बोलता है for how many years did Tutankhamun rule Egypt? जी हाँ, टूटनखामुन ने कितने वर्षों तक इजिप्ट पर राज किया था? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब option number A will be that is 9 year. सीधा आगे बढ़ते हैं सर, यानी कि कितना वर्षों तक राज किया था? 9 साल तक उन्होंने क्या किया था? राज किया था। उसके बाद उनका अचानक से देहांत हो गया था, right. Question next, who is Osiris? Who is Osiris? जी हाँ सर, यदि आपने चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको बिल्कुल पता होगा ओसिरिस कौन थे। वहां पर इजिप्ट में ऐसा माना जाता था ओसिरिस कौन थे? तो गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ। जी हाँ, मरने के बाद भी कोई भगवान होते हैं, उन्हीं को वहां पर ओसिरिस कहा जाता था, राइट। तो ये क्वेश्चन आपसे है, हु इज ओसिरिस? ओसिरिस कौन है? गॉड ऑफ नेचर, प्रकृति का भगवान, बिल्कुल no sir. God after life, wow, option number B that is god after life. आगे का ऑप्शन गलत है sir, god of seasons, no sir, god of universe, no sir, right. Option number B will be right here. Question number next, how would you describe Tut tombs? जी हाँ, यानी कि टट के टॉम को आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे? जी हाँ सर, देखते हैं कैसे करते हैं। ऑप्शन नंबर ए में है आपको गोल्ड, गोल्ड, गोल्ड प्लेटेड। जी हाँ, एक गोल्ड का मतलब क्या उसको बोलते हैं, लेयर चढ़ाया गया था, राइट। रॉक कट, चट्टानों को काटा गया था बहुत ज्यादा। Wall painting with gold plate, wall पर बहुत ज्यादा पेंटिंग था गोल्ड कलर का, राइट। या फिर ऑप्शन नंबर डी होगा सर, रॉक कट, यानी कि चट्टानों को काटा गया था। 26 फीट अंडरग्राउंड, 26 फीट अंडरग्राउंड में काटा गया था रॉक को, विच हैड वॉल पेंटिंग, और उसके वालों पर, उसके दीवालों पर वहां पर बहुत ज्यादा पेंटिंग था सर। जी हाँ sir, most suitable option will be option number D. जी हाँ सर, ज्यादा सटीक ऑप्शन कौन सा होगा सर? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चट्टानों को काटा गया था 26 फीट अंडरग्राउंड में, और which had a wall painting, जिसके दीवार पे अलग-अलग तरह का क्या था सर, पेंटिंग बना हुआ था। क्लियर हो रहा है? अरे सर बिल्कुल क्लियर हो रहा है sir. Question number next, question number next रहा सर आपके स्क्रीन पे, व्हेन डिड टट डाई? जी हाँ, व्हेन डिड टट डाई, यानी कि टट साहब मरे कब थे? जी हाँ, टट साहब का देहांत कब हुआ था? 22,000 ईयर एगो, लगभग 22,000 साल पहले, या फिर मोर देन 33,000 ईयर एगो, लगभग 3300 साल पहले, या फिर 10,000 ईयर एगो, या फिर 16,000 ईयर एगो। जी हाँ सर, यदि आपने चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको बिल्कुल पता होगा योर मोस्ट सुटेबल आंसर, यानी कि सबसे सुटेबल आंसर कौन सा है? सुटेबल नहीं सर, यही है option number B that is 33 Thousand year ago. Next sir आपके स्क्रीन पे बोलता है हु सैड, कौन कहा the mummy is in very bad condition, कौन कहा कि जो मम्मी है ना, मम्मी, मम्मी यानी कि लाश, जो लाश है यानी कि टट, यानी कि जो टट का लाश था वो बहुत ज्यादा बैड कंडीशन में था, because what Carter did in 1920, यानी कि 1920 में जो हावर्ड कार्टर उनके साथ किया था उसके चलते उनका जो बॉडी था बहुत ज्यादा बुरा कंडीशन हो गया था उसका। ये बात को कौन कहा था? जी हाँ सर, सेक्रेटरी साहब कहे थे, कहाँ का? इजिप्ट का, जिनका नाम था जाही हवास। जी हाँ, जाही हवास, यानी कि option number B will be right here. बाकी का ऑप्शन गलत होगा sir. Question number next, question number next sir आपके स्क्रीन पे, what does CT scan stand for? जी हाँ सर, सीटी स्कैन का क्या मतलब है? सीटी स्कैन का क्या मतलब है? यानी कि सीटी को शॉर्ट में लिखा गया है और सीटी का फुल फॉर्म क्या होता है मैं आपको बता दूं, सीटी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर टोमोग्राफी स्कैन। जी हाँ, computer tomography scan. Question number next sir, question next बोलता है when was Tut body taken for CT scan in twenty first century, यानी इक्कीसवीं सेंचुरी में कब उनका बॉडी को ले जाया गया था काशिश के लिए, सीटी स्कैन के लिए। जी हाँ सर, इधर का पूरा का पूरा ऑप्शन गलत होगा। Your right option is January 5 2005, यानी कि 5 जनवरी 2005 को उनके बॉडी को ले जाया गया था कैसेस के लिए, सीटी स्कैन करने के लिए। क्लियर, यानी कि option number A will be right here. Question number next, question number next sir आपके स्क्रीन पे क्या बोलता है जनाब? बोलता है when did Tut die, when did Tut die, Tut साहब मरे कब थे? पीछे क्वेश्चन आया था कब मरे थे, डेट पूछा था आपसे, और यहाँ पूछ रहा है when did Tut die, Tut कब मरे कब थे? देखते हैं व्हेन ही वाज टीनेजर, जब वो नौजवान थे तब, व्हेन ही वाज ओल्ड, जब वो बुढ़ा गए थे तब, when he was in middle age, जब वो मिडिल एज में थे तब, या फिर व्हेन ही वाज चाइल्ड, जब वो बच्चा थे तब। जी सर, यानी टीनेजर में ही उनका क्या हो गया था, देहांत हो गया। Option number A will be right here, यानी कि नौजवान थे उसी दौरान उनका क्या हो गया था, उनका देहांत हो गया था। Question number next, question number next sir आपके स्क्रीन पे, how did Tut die, Tut मरे कैसे, टट मरे कैसे? देखते हैं sir, it is mystery, it is mystery, आज तक यह रहस्य है, आज तक इसका कोई खुलासा नहीं हो पाया कि टट साहब का देहांत हुआ कैसे। जी हाँ सर, आज तक इसका कोई रहस्य पता नहीं है। Due to heart attack, heart attack आ गया था, no sir. Due to cancer, cancer हो गया था, no sir. During a war, एक लड़ाई करते करते मर गए थे, नो सर। यानी कि इट इज मिस्ट्री, मिस्ट्री है सर, मतलब रहस्य है, आज तक किसी को कोई पता नहीं है कि उनका देहांत कैसे हुआ। Question next, Tut was laid to rest laden with dash, Tut को कैचिस के साथ दफनाया गया था, तो टट को दफनाया गया था गोल्ड के साथ, यानी कि सोने के साथ। Question number next, question number next sir आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नेक्स्ट बोलता है why did third coffin put Carter in trouble. जी हाँ, यानी कार्टर यहाँ शॉर्ट में बोला गया हावर्ड कार्टर को, हावर्ड कार्टर को ट्रबल में क्यों डाल दिया, क्यों डाल दिया? देखते हैं सर, यानी कॉफिन को, हावर्ड कार्टर को थर्ड जो कॉफिन था उनको ट्रबल में क्यों, परेशानी में क्यों डाल दिया था? बोलता है द रीजन्स, रीजन्स क्या होता है, एक प्रकार का मटेरियल है जो कि जो कि किसी भी चीज को चिपकाने में काम आता है, ठीक है। बोलता है the resins used to the cement tut to the bottom of the solid gold coffin which was hard and enough. जी हाँ सर, जिस रेजिन्स का इस्तेमाल किया गया था ना वो बहुत ज्यादा हार्ड हो गया था, बहुत ज्यादा कठोर हो गया था, जिसके चलते बॉडी वहां से आ पा नहीं रहा था, बॉडी उस टॉम से निकल नहीं रहा था सर। इसी के कारण हावर्ड कार्टर को ट्रबल में डाल दिया था। Question number next, question number next रहा सर आपके स्क्रीन पे देखते हैं सर। क्वेश्चन नेक्स्ट बोलता है how did Carter remove resins. Resins को उन्होंने कैसे रिमूव किया, जो सट गया था उसको कैसे रिमूव किया, तो with the help of chisel and hammer. जी हाँ सर, जी हाँ सर, चिसल के सहायता से यानी कि छेनी के और हथौड़ी के सहायता से उसे क्या किया था, वो बाहर किए थे, यानी कि option number A will be right here, बाकी का सब गलत होगा सर। क्वेश्चन नंबर लास्ट देखते हैं सर, लास्ट एंड फर्स्ट देखते हैं क्या बोलता है सर। बोलता है what fact were reveal when mummy was x-ray in 1968। उनने यानी कि 1968 में जब एक्सरे किया गया तो वहां से क्या सच्चाई बाहर आया, क्या सच्चाई बाहर आएगा देखते हैं sir. His breast bone and the front rib were missing. ऐसा वहां से पता चला था उनका जो बाएं साइड का जो क्या चाहिए ब्रेस्ट बोन है, मतलब ब्रेस्ट का मतलब छाती का जो बोन है, एंड द फ्रंट रिब और सामने का जो रिब का है वो मिसिंग है, मतलब है ही नहीं। जी हाँ सर, ऐसा कुछ खुलासा आया था। Option number C will be right here, बाकी का ऑप्शन गलत होगा सर। क्लियर? जी हाँ दोस्तों, तो ये थे आपका 20 most important mcq from the discovering tut. ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में लिखना मत भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।